तीन साल पहले आज के ही दिन यानी 20 मार्च 2020 को Madhya Pradesh में Congress की Kamal Nath सरकार गिर गई थी। विधानसभा में Congress सरकार अपना बहुमत साबित नहीं कर पाई। बहुमत अल्पमत में बदल चुका था, चूँकि Jyotiraditya Scindia के समर्थक 22 विधायक बगावत कर गए थे, जिसके बाद Congress इस दिन को गद्दार दिवस के रूप में मनाती है। 20 मार्च को Madhya Pradesh Congress काला दिवस के रूप में मनाती है। इसी दिन 2020 को Madhya Pradesh में 15 महीने पुरानी Kamal Nath की सरकार चली गई थी। Madhya Pradesh में इसी साल विधानसभा का चुनाव भी होना है, इसलिए Congress ने इसे ब्लॉक स्तर तक मनाया। Congress ने इसे गद्दार दिवस के रूप में भी मनाया। प्रदेश Congress के मीडिया विभाग के अध्यक्ष के के मिश्रा ने कहा कि 20 मार्च 2020 को Madhya Pradesh के राजनीतिक इतिहास में दूसरी बार काला अध्याय जोड़ा गया। उन्नीस सौ सड़सठ में पंडित द्वारका प्रसाद मिश्र के बाद 2020 में बिकाऊ गद्दारों का सहयोग लेकर bjp ने Kamal Nath की लोकतांत्रिक ढंग से चुनी गई सरकार को हटाकर लोकतंत्र का काला रचा था। आज भी वही दिन है, इसलिए Congress इस अशुभ और कलंकित दिन को गद्दार दिवस के रूप में मना रही है। Congress ने कहा कि जिन लोगों ने लोकतंत्र को अपमानित किया है उन्हें सजा देने का समय आ गया है। प्रदेश की शिवराज सरकार हर मोर्चे पर असफल साबित हो चुकी है। हर वर्ग परेशान है, उसका उत्पीड़न किया जा रहा है। Congress ने शिवराज सरकार पर आरोप लगाते हुए कहा कि Madhya Pradesh में आर्थिक आपातकाल लग चुका है। प्रदेश में तीन करोड़ अस्सी लाख लोग कर्ज के बोझ तले दब चुके हैं, यानी प्रदेश में पैदा होने वाला हर बच्चा पचास हजार रुपए कर्ज का बोझ लेकर जन्म ले रहा है। Congress ने सरकार से मांग की है कि प्रदेश की आर्थिक बदहाली और कर्ज को लेकर राज्य सरकार श्वेत पत्र जारी करे। इसके साथ ही Congress ने ऐलान किया है कि 23 से 29 मार्च तक पूरे प्रदेश में पार्टी लोकतंत्र बचाओ सप्ताह मनाएगी। dblive ki report.